जोडो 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 सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपने मुझे लोक सभा में री इंस्टेट किया और पिछली बार जब मैं बोला पिछली बार जब मैं बोला तो शायद मैंने आपको थोड़ा कश्ट भी पहुचाया क्योंकि मैंने इतनी जोरों से अदानी जी पे फोकस किया कि जो आपके सिनियर नेता है शायद उनको थोड़ा कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ तो वो जो उनको कश्ट हुआ अभी भी कश्ट हो रहा है अभी भी कश्ट हो रहा है यह देखे यह सारे यह यह तो वो जो कश्ट हुआ उसका उसका असर शायद आप पे भी दोड़ा हुआ तो इसके लिए मैं आप से माफी मांगता हूँ यह मगर मैंने सिर्फ सच्चाय रखी थी मगर मगर आज आज जो आज जो मेरे बीजेपी के मित्र हैं आज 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 आपको डौने कीजरूद नहीं है तो कि आज जो मेरा भाशन है और आप झारोमाः झारोमाः जारोमाः जूजार लिपट इसलिए दूनि जूनिсьै डिदोगि आ legally ऑन्यए डिल उन्य विए धत्र जूमा कर कर दोदियन आज कोई घबराने की जरुरत नहीं है, आज मैं अपना भाशन, में जो भाशन है वो अधानी जी पे नहीं बोलने जा रहा हूँ, तो आप रिलाक्स कर सकते हैं, आप शांत रह सकते हैं, क्योंकि मेरा भाशन आज दूसरी डारेक्शन में जा रहा है, रुमी ने कहा था, रुमी ने कहा था, जो शब्द, रुमी ने कहा था, जो शब्द दिल से आते हैं, वो शब्द दिल में जाते हैं, तो आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाह रहा हूँ, मैं दिल से बोलना चाह रहा हूँ, और मैं आज आज आप लोगों पर इतना अक्रमन नहीं करूँगा मतलब एक दो गोले जरूर मारूँगा मगर इतना नहीं मारूँगा तो आप रिलाक्स कर सकते हैं पिछले साल 130 दिन के लिए मैं भारत के एक कोने से दूसरे कोने तक गया अकेला अकेला नहीं बहुत सारे लोगों के साथ स्था ये हमारा टाइम खतम करने का साजेशन समुदर अधीर अधीर समुदर समुदर के समुदर के टट से कि आ लमारे के साथ मि बाणिये जीमें करनास है अधार कर शिक आधीर और आधे हैं आधे, आधाधे की अधि There कि आधे के सब्सक्रानास आधे समुदर के टट से कश्मीर के बरफिली पहाडी तक चला नहीं लदाक को मैंने नहीं छोड़ा यात्रा अभी खतम नहीं हुई है यात्रा जारी है और जरूर लदाक आएंगे गबराइए मत बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे लोगों ने मुझसे पूछा यात्रा के दौरान यात्रा के बाद किराहुल तुम क्यों चल रहे हो क्या तुम्हारा लक्ष क्या है कन्या कुमारी से कन्या कुमारी से कश्मीर तक क्यों जा रहे हो और जब वो मुझसे पूछते थे मेरे मुझे जवाब नहीं निकलता शायद मुझे ही नहीं मालूम था कि मैंने यह यात्रा क्यों शुरू की जब मैं कन्या कुमारी से शुरू हुआ मैं सोच रहा था मैं हिंदुस्तान को देखना चाता हूँ समझना चाता हूँ लोगों के बीच में जाना चाता हूँ मगर गहराई से मुझे मालूम नहीं था थोड़ी देर में मुझे बात समझ आने लगी जिस चीज से मुझे प्यार था जिस चीज के लिए मैं मनने को त्यार हूँ जिस चीज के लिए मैं मोदी जी की जेलों में जाने को त्यार हूँ जिस चीज के लिए मैंने दस साल हर रोज गानी खाई उस चीज को मैं समझना चाता था ये है क्या जिस ने मेरे दिल को इतनी आप रनिंग कमेंटरी बांद करेंगे तो हम भी चालो करेंगे जिस चीज जिस चीज ने मेरे दिल को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था उसको मैं समझना चाहाँ शुरुआत में जैसे मैंने शुरू किया सालों से मैं हर रोज 8-10 किलोमेटर दोड़ता हूँ तो मेरे दिमाग में था कि अगर मैं 10 किलोमेटर दोड़ सकता हूँ तो 25 किलोमेटर चलने का क्या मतलब कोई बड़ी बात नहीं है कि मैंने सोचा था आज मैं उस भावना को देखूँ तो वो अहंकार था कि मैं यह कर सकता हूँ यह कुछ नहीं है तो मेरे दिल में उस समय अहंकार को मगर भारत अहंकार को एक दम मिटा देता है एक सेकंड में मिटा देता है किया दो तीन दिन में मेरे घुटने में दर्थ शुरूओ किया पुरानी इंजरी थी और जबर्दस दर्थ हर रोज मैं उठू और और मेरे घुटने में दर्थ हर कदम में दर्थ तो पहले दो तीन दिनों में जो अहंकार था जो मतलब भेरिया जो निकला था वो चीती बन देता है एकदम जो हिंदुस्ताइन को अहंकार से देखने निकला था वो पूरा पूरा अहंकार गायब हो गया और रोज मैं डर डर के चलूं कि क्या मैं कल चल पाऊंगा ये ये मेरे दिल में डर्थ था और जब भी ये डर बढ़ता था जब भी ये डर बढ़ता था कहीं ना कहीं से कोई ना कोई शक्ती मेरी मदद कर देते हैं एक दिन मैं सेह नहीं पारा था एक छोटी सी लड़की आती है मुझे चिठी दे देते हैं मैंने चिठी खोली आठ साल की ती उसमें लिखा था राहूल आयम वाकिंग विद यू डॉंट वारी उसने मेरे पैर में चोट देखी और उसने अपनी शक्ती मुझे देगी सिर्फ उसने नहीं लाको लोग और शुरुआत में जब मैं चल रहा था कोई किसान आता था कोई किसान आता था मैं एक दम उसको पहले उसको अपनी बात बताता कि आपको ये करना चाहिए कि आपको इस प्रकार से काम करना चाहिए मगर इतने लोग आए हजारों लोग आए कि थोड़ी देर में मैं बोलनी पाया मैं जो मेरे दिल में बोलने का डिजायर था वो बंद हो गया बोली नहीं पाया कि इतने लोगों दे बोलना था और एक सनाटाज अचा गया बीड की आवाज थी भारत जोडो भारत जोडो भारत जोडो और जो मेरे से बात करता था उसकी आवाज में सुनता गया हर रोज सुबह छे बजे से रात साथ आठ बजे तक आम आदमी गरीब, अमीर, बिजनसमेन, किसान, मजदूर सब के आवाज आ रहो आ रहो आ रहो आप आप कल से रुके हैं, अब थोड़ा और रुक लाओ पाज़ दर मिल रुक जाओ तो ये चलता गया मैं बात सुनता गया और फिर मेरे पास एक किसान आया और किसान ने हाथ में रुई पकड़ी हुई थे और उसने मुझे कहा उसने कहा उसने मुझे कहा मेरे आँख में देख कर उसने मुझे अपना वो रुई रुई का बंडल दिया और उसने कहा राहुल जी ये ही बचा है मेरे खेत का मेरे खेत का ये ही बचा है और कुछ बचा नहीं है मैंने उससे जो मैं नॉर्मली सवाल पूछता था भाया आपको भीमा का पैसा मिला वो पूछा भीमा का पैसा मिला वो पूछा और किसान ने मेरा हाथ पक्रा किसान मुझे कहता है कि नहीं राहुल जी मुझे भीमा का पैसा नहीं मिला हिंदुस्तान के बड़े उद्योग पतियों ने वो मुझसे छीन दिया मगर इस बार बड़ी अजीब सी चीज हुई जब मैंने किसान को देखा और वो मुझसे बोल रहा था तो जो उसके दिल में दर्द था वो मेरे दिल में आया जो उसके आँकों में शरम थी जब वो अपनी भीवी से बात करता था वो शरम मेरे आँकों में आई जब जब उसकी जो भूख थी वो मुझे समझाए और उसके बाद यात्रा बिलकुल बदल गई मुझे भीड के आँवाज नहीं सुनाई देती थी मुझे सिर्फ उस व्यक्ति के आँवाज सुनाई देती थी जो मेरे साथ बात कर रहा था उसका दर्द उसकी चोट मेरा दुक मेरी चोट मेरा दर्द बन गया कि कोशिश करो बाई और बेनों लोग कहते हैं लोग कहते हैं कि ये देश है कोई कहता है ये अलग अलग भाशाएं हैं कोई कहता है ये जमीन है मिट्टी है कोई कहता है ये धर्म है ये सोना है ये चांदी है मगर भाई और बेहनों सच्चाई है कि ये देश एक आवाज है ये देश शिरफ एक आवाज है ये देश इस देश की लोगों की आवाज है इस देश के लोगों का दर्द है दुख है गटिनाई है और अगर हमें इस आवाज को सुनना है तो हमारे दिल में जो अहमकार है हमारे जो डिजायर्ज है हमारे जो सपने है उनको हमें परे करना पड़ेगा जब हम अपने सपनों को परे करते हैं तब हमें हिंदुस्तान की आवाज सुनाई देती है तब तक हिंदुस्तान की आवाज हमें नहीं सुनाई देते अब आप कहोगे ये बात मैंने नॉन कॉंफिडेंस मोशन में क्यों रखते इसका क्या मतलब है कि भारत एक आवाज है भारत लोगों का दुख है भारत लोगों ककश्ट है मुश्किले हैं क्योंकि भाई हो और वहन हो अद्यास मोदे आप पूरा सूद समय जवाब मिलेगा फिर पूरा सूद समय जवाब मिलेगा फिर आप हमें मत रोकेगा फिर आप हमें मत रोकेगा फिर आप हमें मत रोकेगा आप हमें मत रोकेगा फिर आप हमें मत रोकेगा फिर अब सब देख रहे हैं सब सुन रहे हैं आप हमको फिर बस रोकेगा तो स्पीकर सर बारत एक आवाज है बारत इस देश के सब लोगों की आवाज है और अगर हम उस आवाज को सुनना चाहते हैं हमें अहंकार को नफरत को मिटाना पड़ेगा स्पीकर सर कुछी दिन पहले मैं मनेपूर गया हमारे प्रधान मंत्री नहीं गए आज तक नहीं गए क्यूंकि उनके लिए मनेपूर हिंदुस्तान नहीं है मैंने मनेपूर शब्द प्रयोग किया मगर आज की सचाई यह है कि मनेपूर नहीं बचा है मनेपूर को आपने दो भाग में कर दिया है मनेपूर को आपने बाट दिया है तोड दिया है मैं मनेपूर में रिलीफ कैंप में किया रिलीफ कैंप में आज आ रहा हूं आज आ रहा हूं मनेपूर में रिलीफ कैंप में मैंने महिलाओं से बात की खाल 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 उन्यालिट आपाल शुरॉ और बनेपुर के कैम्प्स में मैंने महिलाओं से बात की, बच्चों से बात की, जो हमारे प्रदान मंत्री जी ने आज तक नहीं किया. एक महिला मुझे कहती है, मैंने उन से पूछा, बेहन, क्या हुआ आपके साथ? पूरे सब खड़े होगे तो पूरा देश खड़ा होगा आपके खड़ा होगा मैं मैं बहुत साही महिलाँ से बात किया मगर मैं आपको दो धारन देना चाहता हूं एक महिला मुझे कहती है मैंने क्या मैंने कहा क्या हुआ तुम्हारे साथ कहती है मेरा चोटा सा बेटा एक ही बच्चा था मेरा एक ही बच्चा था मेरा मेरे सामने मेरे आँखों के सामने उसको गोली मारी है मैं पूरी रात आप सोचिये आप अपने बेटे के बारे में बेटों के बारे में सोचिये मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही जूट नहीं जूट आप बोलते हो जूट मैं नहीं बोलता हूं मैं पूरी रात उसकी लाश के साथ लेटी रही और फिर मुझे डर लगा मुझे डर लगा मैंने अपना घर छोड़ दिया जो भी मेरे पास था वो मैंने छोड़ दिया मैंने उनसे पूछा कुछ तो लाई होगी कहती है नहीं सिर्फ मेरे जो कपने हैं ये मेरे पास है और फिर इधर उदर ढूंटती है और एक फोटो निकालती है और मुझे कहती है ये ही मेरे पास अब बची है एक और एक और उधारन एक और उधारन दूसरे कैम्प में मैं एक महिला मेरे सामने आती है मैं उससे पूछता हूँ तुम्हारे साथ क्या हुआ क्या हुआ तुम्हारे साथ और जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा जैसे ही मैंने ये सवाल पूछा आप महिला का दर्द नहीं सुन सकते जैसे ही मैंने उससे ये सवाल पूचा बैठो जैसे जैसे ही एक सेकंड में वो कापने लगी उसने अपने दिमाग में वो द्रिश्टे देखा और वो बेहोश हो गई मेरे सामने कापती हुई बेहोश हो गई तो ये मैंने आपको सिरफ दो धारन दिये हैं स्पीकर सर इन्होंने मनिपूर में हिंदुस्तान की हतिया की है सिरफ मनिपूर की नहीं हिंदुस्तान की हतिया की है इनकी राजनेती ने मनिपूर को नहीं हिंदुस्तान को मनिपूर में मारा है हिंदुस्तान को कतल किया है हिंदुस्तान का मौडर किया है कर दो भागिए हैं जाब करेजी जाब करेजी आपने मानने समी सदेश्द का हुआ शांती रखें फ्लीज फ्लीज मनिय प्लॉर हाँ क्या बोल रहे हैं आप बोल लिए हैं आप बोल लिए हैं आप क्या बात है ओऔ टें धुआ टोल रहे हैं आप मानने का बात हैं झात हैं वी और मानने समीज ऑल्ते बेसे झालाच हैंro ता रहे हैं आप जा हैं आप यप मढ ¿ कि ये हैं? झात है 6 क्वाइब दोगे से ऊदिया लिए य। भाइब बुन्हें है अच्छा विवंद्गे दोगे विखी फैस्टाषन है विलिटेंट में एक नहीं है विखना कोंगरस पार्टी इस के मझेशन है का व्रेजिए और टन्या वार्ण व्रेड्ट करें एघए प्रमाइए भार्ण विखए प्रण्ट कि अपिन की आइए अपिक फाल में आञगेंगे चैना वर्णली एड़ेंगेंगेंगेंगेंगेंग किसंदी कि आइए। अब प्रस हापन, हो गया, हो गया आप आखो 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 आख दे व्यानी परम मे stump पर सिंद्वरे Gener Salama लिजा रां प्रस भादा एक करो, तिल निखे करो जो लूद॥ पर अखो दो, परमा एक आखुमि आखुमि tank में खौने करे अखुमितू और तो शाहिए शाहिए यो तक हमार्त ए देखते जब ऴेटि ऑजेवज सी को तो तेर स्सेत्ट और अमकुब कर리 ön To एक मिज्ज बेटिये एंगे प्रूप सेट्लिष फिर लीख लेटिये प्लीज बानुचि consumulator प्लिस बालू जी फ्लिस बालू जी फ्लिस एक एक म Exactly प्लीज फीलिस भिटens भीटे मान्या सदह गन जिस तरीके का विहार आप टेबिल परांतर कर रहा है जिस तरीके से सदוא करेगा यह त्षिप नुठी है जिब मेरे किसी को काया तो काया इस सदह नुठैरасть जलत तरीका यह नो ऐसे सदेंशने वाला नी है जो माने सदेशेट टेबिल पाया है उनके खिलाब कारवाई होगी बैठिये बैठिये आप भी बैठिये आप भी बैठिये माने मंत्री जी भारत माता प्लीज बैठिये मैं बहुत शांती से सुन रहा हूं इसका तरीका यह नहीं है उचीतों कि आप टेबिल पर आएं नहीं गलत गलत तरीका यह है आप आप जैसे मैंने जैसे मैंने आप लिए जैसे मैंने प्लीज जैसे मैंने बाशन के शुरुआत में बोला भारत एक आवाज है भारत हमारी जनता की आवाज है दिल की आवाज है उस आवाज की हत्या आपने मनिपूर में की इसका मतलब भारत माता की हत्या आपने मनिपूर में की भारत माता को आपने मनिपूर के लोगों के मारा आपने मनिपूर के लोगों को मार कर भारत की हज्या की है आप देश द्रोही हो आप देश भक्त नहीं हो आप देश प्रेमी नहीं हो आप देश भोई यहों, आपने देश की हतिया मनिपूर में की लोगों के दिल में लेज़ एक मिन भेठा एक सवाल उठता है एक मिन आपी ब्राजियर आप भी ब्राज़ों आप भी ब्राज़ों आप बेठियर सही में बयटियर रेने आप बोलें पिर आप भारत माता के रख्वाले नहीं हो आप भारत माता के हध्यारे हो आवीज, मानिय सद्री complement, देखिए, मानिय सद्रीकर्ण प्लीज, भारत मां हमारी मा है, हमें सदन में बोलते समें सियम बरतनाचि मैं अपनी इना की हतिया की बात कर रहा हूं मैं अरे से बोल रहा हूं आप मेरी मा की हतिया की मनिपुर में एक मेरी माँ यहां बैठी है, दूसरी माँ को आपने मनिपूर में मारा है और हर रोज जब तक आप हिंसा को बन नहीं करोगे, तब तक आप मेरी माँ की हदिया कर रहे हूँ हिंदुस्तान की सेना मनिपूर में एक दिन में शांती ला सकती है, हिंदुस्तान की सेना का आप प्रयोग नहीं कर रहे हूँ क्योंकि आप हिंदुस्तान को मनिपूर में मरना चाते हो तो अगर नरेंडर मोदीजी हिंदुस्तान की अवाज नहीं सुनते हैं अगर हिंदुस्तान के दिल की अवाज नहीं सुनते हैं तो किसकी आवाज सुनते हैं, अजांए मधनेशदर से मीडि़िक के लिए इसलिए सुनते हैं, इसलिए सुनते हैं, नौ एक गलत तरीका मानेश Candish आपका गलत तरीका है आप सीनियर सदेश है आप इस तरीके अब दार सदर में मत करिए आप बात करिए लेकिन इस तरीके से पोष्ट लाना यह उचित नहीं है किसी तरीके से रावन रावन दो लोगों की सुनता था रावन दो लोगों की सुनता था मेगनात और कुम्ब करण वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं अमित शाह और अटानी बाई और बेड़ो लंका को लंका को हनुमान ने नहीं चलाया था लंका को रावन के अहंकार ने चलाया था प्लेज माने सदेशे आप सही है मिक बोले आप ये सदन है आप तरीगे से बोले माने सदेशे रावन को नहीं मारा था, रावन के अहंकार ने रावन को मारा था, आप पूरे देश में केरोसीन फेक रहे हो, पूरे देश में आप केरोसीन फेक रहे हो, आपने मरिपूर में केरोसीन फेकी और पे चिंगारी लगा दी, अब आप भर्याना में कर रहे हो, पूरे देश को आ झाल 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 झाल